Hello friends, solve with AK में आपका स्वागत है। मैं अमित कुमार। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपके लिए एक TDS से रिलेटेड वीडियो लेके आया हूँ, जो कि मैंने पीछे भी दो वीडियो TDS पे बना चुका हूँ और आपने मेरे उस दोनों वीडियो को बहुत प्यार दिया है। तो उसी केस में मैं एक आपके लिए नया वीडियो लेके आया हूँ, जो कि मेरा लास्ट वीडियो रेंट के रिगार्डिंग था था कि रेंट पे क्या प्रोसेस होता है, क्या लिमिट है। और ये है TDS on property कि अगर हम प्रॉपर्टी कोई सेल या परचेज करते हैं तो उस केस में TDS का क्या रोल है, कैसे डिडक्ट किया जाएगा, कैसे डिपॉजिट किया जाएगा, कैसे चलान चलान जनरेट किया जाएगा। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल बताने वाला हूं। तो हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। और एक बात, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो वीडियो को वीडियो पसंद आए, वीडियो समय समझ आए तो like and subscribe and share ज़रूर करें। तो मैं चलता हूँ वीडियो की तरफ कि अगर आप कोई प्रॉपर्टी पर परचेज़ करते हैं तो उसमें TDS कब डिडक्ट किया जाएगा, उसका क्या परसेंटेज है और कैसे जनरेट किया जाएगा, कैसे प्रॉपर्टी डिटेल और उसको सामने वाले पर्सन को कैसे इनपुट मिलेगा, तो इस वीडियो में मैं कंप्लीट आपको बताने वाला हूं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ कि सबसे पहले कि TDS on property इसका सेक्शन क्या है, किस किस अंडर सेक्शन में आता है TDS on property. तो सबसे पहले जो हमारा TDS के TDS on property पे जो सेक्शन है वो है 194 IA, ये TDS के सेक्शन के अंडर आता है। अब इसका जो डिटेल है, under the income tax laws any person responsible for paying money to a resident individual to buy a house और any other immovable property other than agriculture land shall deduct tax. It means कि अगर कोई भी पर्सन कोई प्रॉपर्टी परचेज करता है जो कि इमूवेबल है, it means कोई बिल्डिंग है या कुछ भी एग्रीकल्चर लैंड, मतलब जो भी खेती बाड़ी से रिलेटेड है, उसके अलावा उसके अलावा कुछ भी है उस पर TDS डिडक्ट किया जाएगा। अब उसके बाद आता है कि इसके अंदर कौन-कौन सी संपत्ति, मतलब कौन-कौन सी, सी संपत्तियां हैं। तो इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 194 IA के मुताबिक अगर लेन देन की वैल्यू 50 लाख या उससे ज़्यादा हो तो खरीदार को बिक्री के विचार के लिए 1% का टैक्स कटौती करनी होगी। इस सेक्शन के तहत रिहायशी, कॉमर्शियल संपत्ति के अलावा ज़मीन भी आती है, लेकिन कृषि भूमि की खरीद इस प्रावधान के तहत नहीं है। जो कि मैंने पीछे भी बताया है कि अगर कोई खेती बाड़ी से रिलेटेड कोई खेत है या कोई बाहर का जगह है, तो उसको इस TDS के अंडर सेक्शन में नहीं आएगा। ठीक है, अगर आपको एक परसेंट अगर पचास लाख से ज़्यादा अमाउंट है, पचास लाख या पचास लाख से ज़्यादा है, तो एक परसेंट का TDS काटा जाएगा। क्योंकि हमने बहुत बार देखा है कि दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख ऐसे वाले केस में TDS डिडक्ट नहीं होता है, ये पचास लाख या पचास लाख से ऊपर पे होता है। तो उसके बाद आता है कि TDS जो कटेगा उसका हम भुगतान कैसे करेंगे। तो संपत्ति के खरीदार को TDS या तो कन्वेंस डीड के निष्प्रदान या उसके पहले अगर एडवांस चुकाया गया तो उस वक्त देना होगा। जैसे कि ये डिटेल मैं आपको बताता हूँ वैसे कि अगर कोई भी प्रॉपर्टी मान के चलिए एक करोड़ आठ लाख में हमने सेल किया, परचेज़ किया है, अब उसमें दो पार्टनर हैं और सबसे पहले जब हम कोई भी प्रॉपर्टी लेते हैं तो फर्स्ट टाइम में ही सारा पेमेंट नहीं करते हैं। जैसे बेना होता है, उसके बाद फर्स्ट इंस्टॉलमेंट होता है, देन हम जब हमारा प्रॉपर्टी रजिस्टर्ड होता है तब हम पेमेंट करते हैं। तो TDS कब काटा जाएगा? हम ये जो हमारा पेमेंट का होता है, अगर दो या हम तीन बारी में पेमेंट दे रहे हैं तो हमारा जो TDS है वो कब लागू किया जाएगा, मतलब TDS कब अप्लाई होगा। तो इसका जो पहला पहला पहली किस्तें जब आप पहले फर्स्ट पेमेंट करेंगे TDS बाय डिफ़ॉल्ट तभी से आपका अप्लाई हो जाएगा। आपको पहले इंस्टॉलमेंट से ही TDS डिडक्ट करना है। ये नहीं कि अगर जैसे कि दो महीने या तीन महीने का टाइम है तो आप लास्ट वाले पे डिडक्ट करें, ऐसे केस में आपको पेनल्टी भरना पड़ सकता है। तो वो बाय डिफ़ॉल्ट फर्स्ट डे से ही अप्लाई होता है और तीस दिन के भीतर आपको रिटर्न फाइल करके सबमिट भी करना होता है। ये अदर देन सैलरी 26 क्यूबी के अंदर जाएगा। जैसे एक 24 क्यूबी होता है, 24 क्यू जो हमारा सैलरी का होता है, ये अदर देन सैलरी में जाएगा। ठीक है, TDS के भुगतान के अन्य विवरण पेश करने के लिए आपको फॉर्म कम चालान नंबर 26 क्यूबी भरना होगा। अगर एक संपत्ति के साथ के से ज़्यादा खरीदार या विक्रेता है तो दोनों के लिए अलग अलग फॉर्म 26 क्यू भी भरना पड़ेगा। खरीदार और विक्रेता की सभी जानकारी form 26 QB में देनी होगी। जैसे कि मैंने बताया कि अगर किसी भी प्रॉपर्टी को, जैसे एक करोड़ आठ लाख का की प्रॉपर्टी है, अब इसको दो पार्टनर ने, दो भाइयों ने या दो किसी भी दो लोगों ने मिलके उसको परचेज किया है, तो इस केस में चौवन चौवन लाख का अगर मान के चलो बराबर का हिस्सा है तो चौवन चौवन लाख का की पेमेंट होगी दोनों के तरफ से, तो दोनों के तरफ से फॉर्म 26 क्यू भी भरा जाएगा और उस पर TDS डिडक्ट किया जाएगा। तो हम आगे चलते हैं कि TDS के भुगतान के लिए जो जानकारी होती है वो जैसे फॉर्म 26 व्यू में खरीदार और वह विक्रेता का नाम, पता, पेन, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी की जानकारी देनी होगी। एक्चुअली जब हम TDS काटते हैं तो TDS काटते हैं तो किसी को रिफंड भी मिलेगा, तो उस केस में आपको जो भी सेलर है, हमने तो परचेज किया है और हमने पेमेंट किया है, तो अगर हमने पेमेंट किया है तो हम TDS काटेंगे और जो सामने वाला सेलर है जो हमें प्रॉपर्टी बेच रहा है उसको उस TDS का रिफंड मिलेगा। तो कैसे मिलेगा? तो उस केस में उसका नाम, पता, मोबाइल नंबर, पूरी जानकारी डालना होगा। जब हम form 26 QB file करेंगे उसमें आपको प्रॉपर्टी के पूरे पते के अलावा एग्रीमेंट की तारीख, कुल कीमत और पेमेंट की तारीख इत्यादि भी बतानी होगी। जैसे होता है कि अगर जैसे रजिस्ट्री के टाइम में आपने किस किस डेट में पेमेंट किया है, उसका क्या क्या यूटीआर नंबर है और क्या क्या अमाउंट है, वो रजिस्ट्री के पेपर पे सब कुछ मेंशन होता है। ठीक है, तो खरीदार को विक्रेता की सही पैन नंबर की जानकारी होती है, क्योंकि आप पैन नंबर डालेंगे तभी आपके पैन पे वो TDS रिफ्लेक्ट करेगा और आपको उसका इनपुट मिलेगा। अब आता है अगर जैसे कि अगर आप सही डिटेल नहीं डालते हैं तो आपको उसका क्रेडिट नहीं मिलेगा। 26 क्यू में दिए गए पैन कार्ड के ब्यौरा पर आधारित होगा। जैसे ही आप 26 क्यू में अपना पैन नंबर डालेंगे तो उस पर रिफ्लेक्ट करेगा, उसी पे होगा। TDS को ऑनलाइन या बैंक से चालान के जरिए ऑफलाइन जमा किया जा सकता है। अगर आप नेट बैंकिंग यूज़ करते हैं तो आप उस चालान को incometax के साइड पे जाके वहाँ से जनरेट करके आप वहाँ से भी जनरेट जमा करवा सकते हैं, या फिर आप वहाँ से प्रिंट करके प्रिंट करके बैंक के द्वारा भी एक चेक बना के चेक पे आपको लिखना होगा yourself on TDS, yourself account TDS डाल के वो फॉर्म लगा के आप बैंक के काउंटर पे देंगे, वो बैंक का काम है, वो अपना TDS जमा कर देंगे। साथ में आपको एक डिटेल दे देंगे, वो आप अपने सीए को, अकाउंटेंट को दे दें, जो वहाँ से साइड से जाके चालान डाउनलोड कर लेंगे। इसके बाद एक बार TDS के डिपॉजिट होने के बाद खरीदार को incometax वेबसाइट से फॉर्म नंबर 16B में TDS certificate download करना होगा। इसके बाद 15 दिन के भीतर उस विक्रेता को देते हैं। जब एक बार आपका ये प्रोसेस हो जाएगा तो आप 10 से 15 दिन के, के अंदर में फॉर्म 16B साइड से जाके डाउनलोड कर लेंगे। ये जो है डिटेल है कि जो हम चालान जनरेट करते हैं, जो मैंने जैसे पीछे बताया आपको कि प्रॉपर्टी का detail, PAN number, seller, purchaser दोनों जो हैं उनका कैसे भरा जाता है, वो चीज़ मैं बताता हूँ आपको। इसमें मैंने पूरी डिटेल बना रखी है। तो सबसे पहले आपने क्या डालना है, पैन नंबर डालना है, कौन परचेज कर रहा है वो हो जाएगा। पेमेंट डिटेल्स में आपको असेसमेंट ईयर, फाइनेंशियल ईयर आ गया चौबीस पच्चीस, तेईस चौबीस, ठीक है। पेमेंट मोड क्या है कि आप जो TDS जमा करवा रहे हैं वो कैसे करवा रहे हैं। तो अगर आप मान के चलिए बैंक के द्वारा करवा रहे हैं तो चेक नंबर चेक हो गया, किस बैंक से करवा रहे हैं वो बैंक का नाम आ जाएगा। अब बायर कौन है, बायर का नाम जैसे कि मैंने लिख रखा है अमित कुमार, पैन नंबर, मेरा address, mobile number, email ID, सब कुछ आपको प्रॉपर डालना होगा। सेलर कौन है, सेलर का नाम, पैन नंबर, उसका address, mobile number and email ID, Aadhaar number, ये पूरी डिटेल डालना होगा आपको। उसके बाद प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र डिटेल, मतलब कौन सी प्रॉपर्टी का है, क्योंकि जो आप TDS जमा कराएंगे, रजिस्ट्री करवाएंगे तो उसमें जो प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं उसका भी डिटेल डालना होगा। तो आप सबसे पहले प्रॉपर्टी टाइप क्या है, तो बिल्डिंग है। डेट ऑफ एग्रीमेंट, किस डेट को रजिस्ट्री हो रहा है, तो ये चार अगस्त को हो रहा है। टोटल अमाउंट क्या है, ये जैसे मैंने आपको बताया कि एक ल-, एक करोड़ आठ लाख का है, तो दो पार्टनर है, तो मैंने एक पार्टनर का आपको ये डिटेल बना हुआ है, तो चौवन लाख रुपए हो गया, ठीक है। उस पार्टनर का एड्रेस क्या है, तो ये एड्रेस हो गया, ठीक है। ऐसे ही डेट ऑफ पेमेंट हो गया, डेट ऑफ डिडक्शन, सब कुछ डिटेल आप भर लेंगे। उसके बाद ये अमाउंट डिटेल है कि टोटल क्या अमाउंट है, चौवन लाख रुपए, उस पर एक परसेंट कितना होता है, चौवन हज़ार होता है। तो ये आपको जमा करवाने हैं। अब जब जैसे ही आप बैंक के द्वारा वो चमा-, चालान जमा करवा लेंगे तो आपके जो सीए हैं या अकाउंटेंट हैं वो साइड पे जाके, incometax department के साइड पे जाके वहाँ से चल-, चालान डाउनलोड, ये जो चल-, चालान की कॉपी है एज इट इज़ ऐसे ही डाउनलोड हो जाएगा। तो सबसे पहले आप अपना पैन नंबर, नेम, पूरी डिटेल चेक कर लें कि ये सही से जनरेट हो रखा है कि नहीं हो रखा है। जब ये आपका सब कुछ ओके होगा, देन आप दस से पंद्रह दिन के बाद एक सर्टिफिकेट जनरेट होगा, उसको आप डाउनलोड कर लें और अपने जो आपका जो सेलर था उसको दे दें, जिससे, आ, उनका सीए वो रिफंड ले लेगा। तो ये था अपना पूरा TDS on property पे कि हम कैसे TDS डिडक्ट करते हैं, किस अमाउंट पे ये लागू होता है। तो अगर फिफ्टी लाख से ऊपर है तो फिफ्टी लाख से ऊपर है तो हमें एक परसेंट TDS काटना होगा, और ये किसी भी जो एग्रीकल्चर फॉर्म होता है उस पे लागू नहीं होता है।
तो आई होप आपको समझ आ गया होगा। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम हो, कोई समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या किसी अदर सेक्शन में किसी 94 आई वाई जे जो भी अपना प्रोफेशनल है, रेंट है, सैलरी है, किसी भी टॉपिक पे आपको कोई समस्या हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और हमारे साथ ऐसे ही बने रहें। Thank you, bye bye, take care.